इस वीडियो में हम इम्पॉर्टेंट फाइव मार्क्स का क्वेश्चन जो है सॉल्व करते हैं। एक्सरसाइज है 5.7, चैप्टर है 5 Continuity and Differentiability. तो क्वेश्चन नंबर 13 है, आ, सिंपल है और इम्पोर्टेंट है, 5 मार्क्स में आएगा। ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव में का क्वेश्चन है। ये y यहाँ पे गिवन है 3 cos log x plus 4 sin log x और ये प्रूफ करना है अपने को, शो that बोल के दिया है x square y two plus x y one plus y equal zero. ठीक है, प्रूफ करेंगे, सिंपल है। आंसर देखो इसका, आंसर, आंसर जो गिवन है एक बार, एक बार मैं लिखता हूँ उसको। Y क्या गिवन है, हम्म, 3, अ, cos log x plus, plus क्या है 4 sin log x, ये गिवन है, राइट। हाँ ये गिवन है, अ, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको differentiate with respect to x करेंगे। वो लाइन लिख देना, differentiate with, uh, respect to x, x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं हम। तो ये y है, ये क्या होता है अपने को मालूम है नोटेशन वैसे भी, अ, dy by D x होता, या नहीं तो y dash होता, या नहीं तो y1 होता। अब मैं फिलहाल यहाँ पे y1 लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे y1 और y2 बताया है उसमें। तो करेंगे हम इसको differentiate with, with respect to x। तो y का क्या होता, y1 होता, इक्वल इक्वल 3 कांस्टेंट है, कांस्टेंट की मल्टीप्लाई फंक्शन के साथ है, ओनली कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन 0 अपने को मालूम है। 3 कांस्टेंट है, कांस्टेंट बाहर होगा और फंक्शन पे डेरिवेटिव अप्लाई होगा। 3 बाहर लो, कॉस का क्या होता, minus sine log x, minus sine, ये माइनस यहाँ पे ले रहा हूँ मैं, माइनस साइन, एंगल क्या है यहाँ पे log x। Again log x का क्या होता अपने को मालूम है, क्या होता, अरे 1 अपॉन एक्स होता, राइट ना। D by d x of log x, अरे क्या होता लॉग एक्स का, अरे 1 अपॉन एक्स होता, राइट। ठीक है, ठीक है, plus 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 four, four constant है बाहर लो, साइन का क्या होता, अरे साइन का कॉस होता, cos, log x, again chain rule, log x का क्या होगा, अरे 1 अपॉन एक्स होगा, राइट। ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे अपॉन में एक्स है, यहाँ भी अपॉन में एक्स है, बीच में प्लस है। यहाँ पे एक्स एलसीएम होगा तो यहाँ डिनोमिनेटर में है, तो यहाँ पे लेफ्ट अगर शिफ्ट करें तो मल्टीप्लाई में आएगा। तो फाइनली मैं लिख सकता हूँ मैं therefore x y one. R H S में क्या बचा, minus three sine log x plus four cos log x, अरे राइट ना, ठीक है। ये 1 अपॉन एक्स, ये 1 अपॉन एक्स, यहाँ पे आर एच एस में इधर ये, ये, ये आ गया, राइट, ठीक है। आ, इसे अब अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे हम, अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे, वो लाइन यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, अगेन Differentiate with respect to x, again x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं हम। अब यहाँ पे एक्स वाई वन है तो यहाँ पे ना यू वी फार्मूला लगेगा, u v whole dash formula मालूम है हमारे को, yes, u dash v plus u v dash. U बोले तो एक्स है मेरा और वी बोले तो वाई वन है मेरा। U v whole dash formula, u dash v plus u v dash, ये फार्मूला है मेरा। अब मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, अगेन डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ मैं, तो यू वी होल डैश इसका डेरिवेटिव, यू डैश एक्स का क्या होता है, एक्स के रेस्पेक्ट में अरे वन होता, one into into v, v क्या है यहाँ पे वाई वन है, as it is as it is as it is, plus फार्मूले में प्लस है, प्लस यू, यू क्या है यहाँ पे एक्स है मेरा, x x into v dash, v dash, v ये है मेरा वाई वन, इसका डिफरेंशिएशन वाई टू होता है, क्या होता है वाई टू होता है। डबल डिफरेंशिएशन कर रहे हैं ना हम, राइट राइट राइट, ठीक है, equal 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 equal. यहाँ पे भी differentiate L H S R H S दोनों तरफ होता, ये minus three as it is, sine का क्या होता, अरे कॉस होता, cos log x, again multiply log x का क्या होता, अरे वन अपॉन एक्स होता, राइट राइट ठीक है। अब यहाँ पे, यहाँ पे माइनस आता, कैसे आता वो भी मैं बता रहा हूँ। फोर कांस्टेंट है बाहर लो, अरे कॉस का क्या होता है डेरिवेटिव माइनस साइन होता है, उसके लिए मैं माइनस ऑलरेडी यहाँ पे डाला, minus sine log x, again chain rule, log x का क्या होता है, अरे वन अपॉन एक्स होता। अब फिर देखो, फिर देखो यहाँ पर डिनोमिनेटर में एक्स है और यहाँ भी एक्स है, एक्स एलसीएम एक्स होगा फाइनली, वो एक्स एल एच एस में भेज रहा हूँ, यहाँ पे डिनोमिनेटर में था तो यहाँ पे मल्टीप्लाई में आएगा। अब ये एक्स, मैं एक काम करता हूँ, स्टेप बढ़ाता हूँ मैं, पहले ये वाला लेता हूँ मैं, x y two plus plus y one, okay ठीक है ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप minus three cos log x, okay ठीक है, और यहाँ पे minus four sine log x whole upon में एक्स ले रहा हूँ मैं, होल अपॉन में एक्स ले रहा हूँ मैं, यहाँ भी एक्स था यहाँ भी एक्स था, ये एक्स डिनोमिनेटर में इधर भेजा तो मल्टीप्लाई में आता, तो फाइनली क्या होता है देखिए आप इसको एक्स इसको इधर भेजो, इसके साथ भी मल्टीप्लाई में होगा, इसके साथ भी मल्टीप्लाई में भी होगा, एक्स को एल एच एस शिफ्ट कर रहा हूँ मैं, तो फाइनली क्या हुआ देखो x square y two plus x y one equal equal equal. अब यहाँ पे देखो क्या होगा, माइनस है ना, इधर भी माइनस है इधर भी माइनस है, काम कर तो माइनस कॉमन लेता हूँ मैं। अब रिमेनिंग देखो यहाँ पे थ्री कॉस लॉग एक्स, यहाँ ब्रैकेट ले लियो, इधर भी माइनस कॉमन लिए तो इधर प्लस होता, plus four sine log x, अरे राइट ना, ठीक है ठीक है। अब देखो फाइनली इसका रिजल्ट आ रहा, आंसर आ रहा है इसका x square y two plus x y one, okay ठीक है ठीक है, माइनस माइनस इस पूरे की वैल्यू, इस पूरे की वैल्यू ना, इस पूरे की वैल्यू क्या हो रही देखिए, इस पूरे की वैल्यू अरे वाई हो रही, जरा देखिए आप Y क्या गिवन है, three cos log x plus four sine log x. अब इस पूरे की वैल्यू पे अरे मैं y ले सकता हूँ, मैं y ले सकता हूँ, मैं ये माइनस बाहर था। अब ये y आर एच एस में एल एच एस अगर मैं शिफ्ट किया तो माइनस जाके प्लस होता, तो फाइनली रिजल्ट क्या आ गया मेरा, x square y two plus x y one, ये माइनस वाई यहाँ एल एच एस लिए तो plus y equal to zero, और ये रिजल्ट अपने को प्रूफ करने का था। देखिए आप x square y two plus x y one plus y equal to zero, hence proved. Simple था, वीडियो को पॉज करके इसे नोट करो।